वरिंदावन जहां स्री क्रेशिंजी ने अनेकों लेक लिलाएं की यही वो इस्थान है जहां स्री क्रेशिंजी ने गोपियों के संग रास लिलाएं की वरिंदावन हमेशा से ही सादू संतों की तपोस्तली रहा है यहां भक्ती की असीम धारा हमेशा बहती आई है माना जाता है कि स्री राम जी ने जब स्री क्रिशन जी का अपता लिया तब से ही हनुमान जी ब्रेज में भक्ती कर रहे हैं वरिंदावन यात्रा के आज के वीडियो में आपको वरिंदावन में स्थित हनुमान टेकरी आस्रम के दर्शन कराएंगे जो हमेशा से साधू संतों का प्रिया स्थान रहा है यहां सादू संतों को निशुल्क ठेरने की विवस्ता है चाहे वो जीवनवर यहां रह सकते हैं यहां उनके रहने, खाने और चिकित्सा की विवस्ता बिलकुन निशुल्क रहती है यहां हर रोज भंडारे का आयुजन किया जाता है जिसमें बिरिंदावन दर्शन करने वाले यात्री भी निशुल्क भोजन पिरसादी पा सकते हैं आये दर्शन करते हैं इस पावन इस्थान के और जानते हैं कि कव और कैसे इस आसरम की स्थापना हुई और अन्य बातें जिन्हें शायद आप नहीं जानते रादे रादे आज हम फिर से आपको विरंदावन धाम में लेकर आये हैं और विरंदावन धाम में आपको एक ऐसे पावन इस्थान के दर्शन कराएंगे जहां संतों का सबसे प्रिया इस्थान माना जाता है विरंदावन के अंदर संत अमेशा से यहां निवास करते हुए आए हैं और आज भी संतों का यहां स्वागत होता है और जो भी संत यहां कितने भी दिन रहना चाहे निश्वल को यहां रह सकता है यह जो इस्थान है यह हनुमान टेगरी तो मैं आपको बदा दूं कि यह जो इस्थान है वो कहां है तो यह जो मार्ग है यह परिक्रम मार्ग और इधर आप जाएंगे तो सीधा ही इसकौन मंदिर की तरफ जाएंगे और इधर की तरफ जब आप जाएंगे तो यहां से आप सीधा ही बाके वियारी मंदिर की तरफ चले जाते हैं और मंदर के हनुमान टेकरी के बिलकुल सामने है फोगला आश्रम ये भी एक ब्रेंदावन का प्रिसिद्ध आश्रम है तो आईए दर्शन करते हैं हम हनुमान जी के इस इस्थान के जो बहुत ही पावन इस्थान है बहुत ही आपको आनन्द आने वाला है दर्शनों में तो मंदिर में सामने दर्शन होते हैं सिरी राम जानकी और लक्षमन जी के इनके नीचे जो छवी आप देख रहे हैं ये हैं हनुमान जी हनुमान जी के इस छवी को लगबग 108 वर्ष पूर्व एक परमसंत द्वारा यहां इस्थापित किया गया था कि बिंदावन धाम बागवान का हिर्दे बोला जाता है रमड रेती इस रमड रेती में एक बड़े सिद्ध महापुरस एक से आठ वर्ष पहले परम पूज स्री स्वामपा की जी महाराज हुए है वो इस ठीले के रहते थे तपस्या करते थे जब भजन करते अनेक जीव जन्तुआ करके उनके पास बैठते थे उस समय यह जंगल हुआ करता जंगल था और उनकी तपस्या के प्रभाव से एक किसी सज्जन को जहां हनुम जी पद्रे हुए थे लख़ए वान प्रत्मान में अनमान फ्राश्याटोग कर एक चाह प माराज जी पर उनके पास हम को पहुंचा दी हम नहीं उनसे बोल लेना थनमान जी इने ऐसा कहा है तो सजन लेकर के आए मारेजी को जैसा बताया जैसा लानबनेड पताय दैसा हो जी को स्विकार किया जिए अब उनकी सेवा पूजा करने लगे और भजन करते हुए सेवा पूजा करते हुए दो प्रिय से दोड़ ने मिल करके나 कि आस्ण का विश्थार किया एक प्रशचा करते थे यह गिवां के वक्तों के यहां से लेहार देक्ति यहां कि ऑर यह अनुष्ठान भजन करते है एक संक्ष्यवा अपने हाँ से रसुई बनाना, अपने हाँ से जिग और थाकुर्वा पना इन दोनों गुर्भाहियों ने, राम शुरुक्दाजी एवं स्री राम सरंदाजी महाराज ने तब परश्रम के द्लार इस आश्रम का विस्थार किया यहां की विशेष्टा यह है कि एक से आठ वर सोच चुके यह नमान जी महराज को विराजे हुए इसलिए इसका नाम हन्मान टेक्री आश्रम नाम पड़ा सब जगर प्रसिद्दें इसकी दो विशेष्टा है साथ साल से अखंड दीपक जलना साथ साथ से हरीनम संकीरतन यह कभि बंध नहीं होता आहाल आश्रम और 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 वह गए है कितने संत नवास कर रहे हैं अभी यहां बरतमान में 80 और बढ़ते गटते रहते बढ़ते दो से तक पूंजाते हैं जाना जाना पड़ता है वहीं चिडियां जाती हैं संतों को यह लगता है कि हमारा यह निजी आस्रा में हमारा निजी इस्थान है इसलिए कभी भी दिन रात में आते हैं मतलब संतों की पंगत होती है फिर उसके बाद साम भोजन 8 बजे होता है चाय नाश्टा वी बीच-वीच मिलते हैं और संतों की इसके साथ साथ में इलाजगी भी विश्ता होती चिकत्सा अच्छा यहां हां पिर तेग रवार को डॉक्टर आएगा और सभी संतों का प्रिट्वेंट करेगा जिसको जो परेशानी उसका इलाज करेगा सुचा रूप से अन जल बस्ट्र ओसदी इन सबकी संतों की निशुर्प शेवा होती है और यह महापुरसों का संकल्प है क्योंकि भगवान के सुरूप ही संतों होते हैं और संतों का संकल्प भगवान ही पूरा करते हैं चारो जुक परताब तुमारा है पर्शित जगत जियारा संतन के प्रूब सदा सहाई मंदिर की सुब्य प्राता काल आठ बजे खुलेगा आरती बाद 11 बजे भोग के लिए पट बंद हो जाएगा फिर बंद हो जाएगा मंदिर फिर चार बजे खुलेगा सभी बिंदावन धाम के अधिक से अधिक मंदिरों का यह नियम है का 12 बजे के पहले पट बंद हो जाएगा और चार बजे के बाद पट फुलेगा और साम को आठ नौ वजे तक जैसा जिसकी कि अ ये संतों के निवास है यहां महादेव जी का मंदिर है और संतों के निवास आप देख सकते हैं यहां चारों तरफ जो हैं यह दो मंजिला इमारत है चारों तरफ यहां संतों के निवास हैं अभी महाराज जी हमें दर्शन कराएंगे संत किस तरह से निवास कर रहे हैं अभी हम चल रहे हैं जहां संत निवास करते हैं जैसा कि आपने सुना होगा कि अनुमान टेक्री में संतों का निवास होता है तो महाराज जी अभी हमें ले चल रहे हैं दर्शनों के लिए इस तरह से संत निवास करते हैं यह आपका संत नुवास है यह संतों के लिए इलिवारियां विवस्ता उनके ठाकुर जी सामगरे रखने के लिए संतों के निवास इस्थल है यह सब के अलग अलग आसन है ऐसे संतों के रहने के लिए सब यह से मिलता है रहने की उनकी सब अलग अलग विवस्ता रहती है कोई किसी से टच नहीं करेगा अच्छा है कोई बहुते हुआ कि रामाड का पाठ करता है अच्छा महराजी जैसे कोई संतागर यहां हमारा वीडियो देख रहा है वह यहां पर आके और आज इवन अपना यहां सेवा देना चाहे तो क्या बहुत अप्री खुशी की बार अच्छे मान लीजिए किसी डरद्री को संपत्ती मिलती हो इसे प्रसुन होता यह चाहिए संतों की आने से प्रसनता होती है हम सब इसलिए संतों की तो भूंक है संत आएं संत भजन करें रहें अतियानंद यह तो संतों का जीव नहीं है भाम में रहना संतों की बीच में रहना संतों की शेवा करना यह प्रित्यक व्यक्ति का करतब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब् सुरसंतत लेन बीप्रे धेन शुरसंतत लीज मनोज अवतार इन चारों के लिए भागवान अवतरत लिए है तो जब होन् cinnamon तो हम सब को करना चाहिए तो परात प्लेट सब के कि स्वामी तो स्वामी ने काम किया है जो हमारे प्रांड के प्रांड पर चुन में घ्रिवन के जीवन हैं उन्होंने कार किया है जो मर्याद उस्त त Cookie राम उन्हों करके जो ठिखाया और हमस्वकों करना पूरी आश्रम में तो संतों की दर्शन होगे देखिए उदर देखिए बड़ी जटावाले बड़ी उत्तराखंड के संत आते हैं दक्षिडबारश से भी आते हैं महाराच्ष वराष्ट सब जगह से आते हैं संत संत सवे के छत्वे दिखाई देंगे संत आपको ऊपर नीचे उतरते हुए जहां था भुष्टे हुए बैठते हुए शैन करते हुए सब जगह संतों का है बिरक्त संत कोई गरेश्टी वाले नहीं बच्पन से जो यहाशी शाष्ट में लेखा है कब आलापन से हर भजें जगते रहते उदास तीरत सब आसा करें क पांच साल कोई बच्पन के साथ बच्पन से घर को त्याग दिए उनको कोई मौह मंता नहीं स्रिफ प्रशाद पाना भजन करना नको इनके कार मंदिर के परसर के सामने यह आपकी गौशाला है और बड़े चाव से यहां मातमा लोगी सेवा करते हैं और यह हमारे आचारे नीहीं इस सेवा का नियम निकाला है गौशेवा संत सेवा सानातन धर्म में आता है इक भगवान यहां दुलाई कर दिया है सफाई कितली सुन्दर यहां विवस्ता देखने को मिल रही है जल्वी और यह चारे की विवस्ता है गायों के लिए और बीच में जल दोनों तरफ बोजन अब यह खाली कर देते हैं जल भरा जाएगा यहां बोल नहीं सकते हैं तो जल्वी पास में रखा हुआ है अभी खोल दिया जाएगा अंदर गाय आएंगी जल भर दिया जाएगा और देखे लगा रखें पूरी सुविदा है और ऊपर देखिए पंके भी लगे हुए हैं चारों तरफ यहां पंके लगे हुए वह माताओं की यह गत्ते लगा रखें गईया की इतनी साफ सपाई रखते हैं बहुत बढ़ी आप बिल्कुल लीटन के लिए नहीं हमें खुद ही देखाई दे रहा है एक्दम क्योंकि उनके फुर बगवान ने जो किया है वो हम सब को करना यही भक्ति के लक्षण है विप्रधेन सुरस्य श्रशंतित्र लीन मनुज अवतार लेकर करके को सब करना चाहिए घ्यक्ति मात्त को वह सब सिखाया है सादु सेवा किसे करना इğa चाहिए ? ये सब शिकाया है सकल मुन के आस्रुमने जाए जाए सुक्क दीन राम जी सभी मुनियों के आस्रुमों में गए सब से हाल चाल पूछा सब की विपत्यों का नास किया सब को सुख दिया सबसे कठा सुने बार कया उनान इसके अलावा आस्रम में शिवजी का मंदिर है जिनने जान की बलवेश और महादेव की नाम से जाना जाता है यहां सादू संत नित्य प्रतीदिन भगवान शिवजी की आराधना करते हैं यहां हमें सादू संतों के साथ बंडारा प्रसादी पाने का अफसर मिला अगर आप ब्रिंदावन आते हैं तो हनुमान जी के इस देवाले के दर्शन अवश्य कीजिएगा मिलते हैं ब्रिज यात्रा के अगले वीडियो में जैई स्री रादे किश्ना